नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यूपी NHM भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज यूपी NHM भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट जारी की गई। यूपी NHM भर्ती में लोकेशन प्रेफरेंस में लेकर बड़ा बदलाव किया गया है। सभी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट के लिए महत्वपूर्ण अपडेट है। दोस्तों अभी हमारे चैनल Sarkari RNA को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। क्योंकि आज का यह वीडियो यूपी NHM भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि यूपी NHM भर्ती में सभी अभ्यर्थी लोकेशन प्रेफरेंस में लगातार ये सवाल पूछ रहे हैं कि उन्हें जिला प्रेफरेंस का मेल भरने में क्या दिक्कत आ रही है और जिला प्रेफरेंस कैसे भरे जा-, जाएगा। तो दोस्तों आज लोकेशन प्रेफरेंस भरने का ऑप्शन लाइव हो चुका है। ये ऑप्शन आज से लेकर 16 जनवरी तक लाइव होगा। मतलब दोस्तों लोकेशन प्रेफरेंस भरने में जो आपको परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था, अब उसको आयोग की तरफ से ठीक कर दिया गया। मतलब दोस्तों लोकेशन प्रेफरेंस में अब आप खुद से अपना भर सकते हैं। इसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ की मदद से आप अपना लोकेशन प्रेफरेंस में को भर सकते हैं। सभी शॉर्टलिस्ट कैंडिडेटों के लिए एक और महत्वपूर्ण अपडेट है। जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए गए हैं उनके लिए ये जरूरी अपडेट है। सभी शॉर्टलिस्ट कैंडिडेटों के लिए अब जल्द ही डीवी राउंड की घोषणा की जा सकती है। मतलब दोस्तों यूपी NHM भर्ती में जितने भी शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट किए गए हैं उनको आयोग की तरफ से अब एक मेल आएगा जिसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा। मतलब दोस्तों आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया के लिए उपस्थित होना होगा। अगर किसी भी अभ्यर्थी को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया में, में उसका डॉक्यूमेंट गलत पाया जाता है तो उसकी ज्वाइनिंग प्रक्रिया रद्द कर दी जाएगी। आइए अब जानते हैं यूपी NHM भर्ती में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया में शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर आयोग के समक्ष उपस्थित होना होगा। सबसे पहले हम बात करें आपके डॉक्यूमेंट की, तो सबसे पहले आपको ऑनलाइन आवेदन की एक कॉपी इसको संभाल कर रखना होगा। जैसे ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा इसको अवश्य आपको लेकर जाना होगा होगा। उसके बाद एक सिग्नेचर की कम, मतलब जो आपने ऑनलाइन आवेदन करते समय सिग्नेचर किया होगा उसको वही सेम सिग्नेचर होना चाहिए। दूसरा जो आपका प्रमाण पत्र है, हाई स्कूल की मार्कशीट, इंटर की मार्कशीट और एएनएम या जीएनएम का कोर्स या डिप्लोमा, इन सभी की मार्कशीट आपको लेकर जाना होगा। अगर आप यूआर कैटेगरी हैं तो आपको क-, जाति प्रमाण पत्र नहीं लगेगा। लेकिन अगर ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट आपके पास नहीं है, अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट से लॉगिन किए हैं, तब आपको ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लेकर आयोग के समक्ष उपस्थित होना होगा। कुछ प्रमाण पत्रों का सत्यापन आयोग यूनिवर्सिटी भेजकर करता है, मतलब जैसे आपके सभी शैक्षिक योग्यता और प्रमाण पत्रों का सत्यापन आयोग यूनिवर्सिटी भेजकर करता है, जैसे हाई स्कूल का प्रमाण पत्र, इंटर का प्रमाण पत्र और अगर बात करें एएनएम या जीएनएम का कोर्स, तो इन सभी का जो सत्यापन किया जाएगा वो यूनिवर्सिटी के माध्यम से किया जाएगा। लेकिन आपके आधार कार्ड, जाति सर्टिफिकेट, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण पत्र, इन सभी प्रमाण पत्रों का सत्यापन आयोग ऑनलाइन माध्यम से करता है। अगर आपके प्रमाण पत्रों का सत्यापन करते समय किसी भी तरह की कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो उसी समय आपका चयन यूपी NHM भर्ती में निरस्त कर दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों आप लोग अपने सभी डॉक्यूमेंट को क्लियर रखें और जैसे ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया का राउंड शुरू किया जाएगा तो आपको सबसे पहले यूपी NHM की आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से सूचना दी जाएगी। अगर आपको यूपी NHM की आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से सूचना नहीं मिलती है तब आपको।